मैं डॉक्टर निर्भय सिंह, शिक्षक गुरु नानक खालसा इण्टर कॉलेज सुभाष नगर बरेली, आज उपस्थित हूँ कक्षा नौ के गणित के अध्याय तीन निर्देशांक ज्यामिति के साथ। निर्देशांक ज्यामिति गणित की वह शाखा है जिसमें हम किसी बिंदु को किन्हीं दो रेखाओं के सापेक्ष अंकों की सहायता से उसकी स्थिति को निर्धारित करते हैं। निर्देशांक ज्यामिति नाइन्थ में हम इसकी कुछ मूलभूत संकल्पनाओं को पढ़ेंगे, लेकिन इसका आगे भी हम पढ़ेंगे। टेंथ में भी निर्देशांक ज्यामिति हमको पढ़ना होगा और कक्षा 11, कक्षा 12 में भी निर्देशांक ज्यामिति हम पढ़ेंगे, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। निर्देशांक ज्यामिति पाठ्यक्रम की दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, इसके साथ-साथ दैनिक जीवन में भी इसका काफ़ी महत्व है। निर्देशांक ज्यामिति की सहायता से हम किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं और किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य में स्थित बिंदु भी हम ज्ञात कर सकते हैं। आगे कक्षाओं में हम ये ज्ञात करेंगे, कक्षा 10 में जब हम जाएंगे तो ये सारी चीजें हमें ज्ञात करनी होंगी वहां। और हम ये भी ज्ञात कर सकते हैं कि कोई दी गई रेखाएं परस्पर लंब हैं या समांतर हैं। और पाठ्यक्रम के अलावा अगर हम बात करें दैनिक जीवन में इसके उपयोग की, तो स्पेस साइंस में निर्देशांक ज्यामिति का बहुत अधिक उपयोग है। हम निर्देशांक ज्यामिति की सहायता से विभिन्न ग्रहों और तारों की स्थिति का पता लगाते हैं, उनकी स्थिति का निर्धारण कर सकते हैं। इसके साथ-साथ हम मानचित्र बनाते समय निर्देशांक ज्यामिति का बहुत उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम मान लें कि हमको किसी शहर का नक्शा बनाना है और उसमें किसी स्थान की हमें बिल्कुल एग्जैक्ट स्थिति दिखानी है कि वो कहाँ स्थित है, तो हम उसके लिए निर्देशांक ज्यामिति का उपयोग करके आसानी से हम बता सकते हैं, बिल्कुल भी एग्जैक्ट उसकी स्थिति को बता सकते हैं। या हम किसी मोहल्ले का नक्शा बनाएं, उसमें किसी मकान की, किसी घर की स्थिति हमें बतानी है, तब हम आसानी से उस स्थिति को इसका उपयोग करके बता सकते हैं। तो हम इसको समझें, इसकी संकल्पनाओं को समझें। उससे पहले मैं बात करूंगा कि हमने पिछले अध्याय में जो पढ़ा है, हम एक बार देखें, पिछली कक्षाओं में भी हमने पढ़ा है संख्या रेखा। तो निर्देशांक ज्यामिति को और अच्छे से इसकी संकल्पनाओं को समझने के लिए हम पहले संख्या रेखा की बात करते हैं कि संख्या रेखा क्या होती है। ये आगे भी, ये तीर से हम दिखाते हैं कि ये आगे भी हमारी बढ़ रही है। यहाँ जीरो, और इससे अगर हम दाईं ओर बढ़ते हैं तो हमने पढ़ा है पहले कि संख्याएं होती हैं, अंकित होती हैं इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, ये संख्याएं हमारे इस तरीके से। और जब हम दाईं ओर बढ़ते हैं तो ये संख्याएं क्या होती थी, धनात्मक। इसी प्रकार से हम इधर भी देखें तो यहाँ पे भी एक, दो, तीन, चार, लेकिन ये जो संख्याएं होंगी ये क्या होंगी, ये सारी की सारी ऋणात्मक संख्याएं यहाँ पे होंगी। ये ध्यान होगा, हमने पिछले अध्याय में इसको पढ़ा है। तो ये शून्य है, यहाँ ये संख्या रेखा पर शून्य स्थित होता है, और शून्य से जब हम दाईं ओर जाते हैं तो संख्याएं बढ़ती हैं, और इसी प्रकार ये धनात्मक में होंगी दाईं ओर, और बाईं ओर जब इधर बढ़ेंगे तो संख्याएं क्या होती हैं, ऋणात्मक होती हैं। ये हमने संख्या रेखा में पढ़ा है। इसके साथ साथ अगर अब इस संख्या रेखा पे कोई बिंदु हमने मान लिया कि यहां कोई बिंदु स्थित है, ये ए है, ये बिंदु ए कोई बिंदु है हमने मान लिया, तो इस ए की स्थिति को हम बता सकते हैं। क्या ये ए हम कह देंगे कि दो कॉमा तीन के बीच में स्थित है। इसी प्रकार यदि हम किसी दूसरे बिंदु की बात करते हैं, अगर इधर भी हम देखें कि यहां कोई बिंदु स्थित है, हमने मान लिया ए कोई बिंदु है और ये क्या है, बी है कोई बिंदु, तो हम इसकी स्थिति क्या बता देंगे, ये संख्या रेखा पर माइनस चार और माइनस तीन के बीच में स्थित है। तो इस प्रकार संख्या रेखा के द्वारा हम किसी बिंदु की स्थिति को आराम से बता सकते हैं। लेकिन अगर कोई बिंदु इस संख्या रेखा पर स्थित ना होकर इसके इधर कहीं स्थित हो हमने मान लिया, या यहां कहीं स्थित है, तब इसकी स्थिति को हम कैसे बताएंगे। यहां हमें यह देखना होगा। संख्या रेखा पर स्थित है तब तो हम आसानी से उसकी स्थिति को बता देंगे, लेकिन संख्या रेखा के इधर या इधर स्थित है, संख्या रेखा पर स्थित नहीं है, तब हम स्थिति को कैसे बताएंगे? इसके लिए हम एक उदाहरण देखते हैं। यह एक तल है और हमने माना यहां ये एक कोई बिंदु स्थित है। अब हमें इस बिंदु की स्थिति बतानी है कि यह बिंदु कहां स्थित है। अगर मैं आपसे पूछूं तो कुछ छात्रों का इसमें आंसर होगा कि यह बिंदु ऊपर की ओर स्थित है, जैसा कि हमको दिख रहा है। और कुछ छात्र ये भी कह सकते हैं कि यह बिंदु आधे से तल का आधा करें उससे ऊपर की ओर स्थित है। कुछ छात्र कहेंगे ये बाईं ओर वाली रेखा जो ऊर्ध्वाधर रेखा है बाईं ओर वाली, ये इससे दूर स्थित है। यह भी आंसर हो सकता है कि ये नीचे वाली रेखा से ऊपर की ओर स्थित है, या यह भी कह सकते हैं कि ये ऊपर वाली रेखा के पास स्थित है या दाईं ओर वाली रेखा के पास स्थित है। ये बहुत सारे इस तरीके से उत्तर हो सकते हैं, लेकिन ये उत्तर एक अनुमान है। एग्जैक्ट इस बिंदु की जो पोजीशन है वो नहीं बता पा रहे हैं। अगर हमें एग्जैक्ट पोजीशन इस बिंदु की ज्ञात करनी है तो हमको क्या करना होगा? ये ऊर्ध्वाधर रेखा है, ये क्षैतिज रेखा है, तो बाईं ओर वाली रेखा से, जो ऊर्ध्वाधर रेखा है उस बाईं ओर वाली रेखा से हमने इस बिंदु पर एक लंब गिराया। ये हमने मान लिया कि ये पांच है, इसकी दूरी कितनी है? पांच सेंटीमीटर है। उसके बाद हमने नीचे वाली रेखा से भी इस पर एक लंब गिराया और हमने मान लिया जो ये लंब की लंबाई है ये कितनी है? दस है। तो अब हम इसकी स्थिति को बता सकते हैं कि इसकी स्थिति क्या होगी बिंदु की। जो बाईं ओर वाली ऊर्ध्वाधर रेखा है उससे पांच सेंटीमीटर दूर और नीचे वाली रेखा से दस सेंटीमीटर दूर यह बिंदु स्थित है। और इसको लिखने का तरीका क्या होता है? यह होता है पांच कॉमा दस, इस तरीके से हम इसको दिखा सकते हैं। अब इस बिंदु की स्थिति हमने एग्जैक्ट बिल्कुल कहाँ स्थित है यह बता दिया, और इसको हम कैसे प्रदर्शित कर देते हैं, पांच कॉमा दस के द्वारा। इसका अर्थ क्या होता है कि बाईं ओर वाली रेखा से पांच सेंटीमीटर और नीचे वाली रेखा से दस सेंटीमीटर दूर यह बिंदु स्थित है। और गणित की यही शाखा जिसमें हम किसी बिंदु को अंकों के माध्यम से निर्देशित करके उसकी स्थिति को बताते हैं, यही हमारी निर्देशांक ज्यामिति है। इसी को हम निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं और इसी का हम आगे उपयोग करेंगे। और अच्छे से समझने के लिए हम कुछ और उदाहरण की चर्चा करते हैं। हमने माना ये किसी विद्यालय का खेल का एक मैदान है और इसमें कुछ छात्र खड़े हुए हैं लाइन से। ये हम मान लें कि ये कॉलम है जो ऊर्ध्वाधर लाइन है, इसको हम कॉलम कहते हैं। ये कॉलम है और जो ये क्षैतिज लाइन है इनको पंक्ति। तो कुछ छात्र बिल्कुल पंक्तियों में कॉलमबद्ध होकर खड़े हुए हैं और हमने माना कि ये हमारा कॉलम एक है, ये कॉलम नंबर दो है, ये तीन है, ये चार है और ये पांच है कॉलम। इसी प्रकार हम देख रहे हैं ये हमारी पंक्ति एक, ये पंक्ति दो, इसको हम पंक्ति नंबर तीन और पंक्ति नंबर चार और ये है पंक्ति नंबर पांच। छात्र खड़े हुए हैं। अब यहां पे हमने मान लिया ये ये छात्र हैं। अब अगर हमें किसी छात्र की स्थिति बतानी है कि वो प्लेग्राउंड में किस जगह खड़ा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हमने मान लिया हमें ये छात्र है कोई पी, ये वाला, ये छात्र पी है और हमें इसकी स्थिति बतानी है कि ये प्लेग्राउंड में किस जगह खड़ा हुआ है। तो हम इसकी स्थिति को कैसे बताएंगे? हम बताएंगे कि ये दूसरे कॉलम में, नीचे मैंने बताया क्या है, ये सब नीचे जो है ये कॉलम है, इधर की ओर कॉलम, और ये जो है ये सारी ऊपर की ओर क्या है, ये पंक्ति है।
तो अब हम देखेंगे कि ये छात्र की स्थिति जानने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखेंगे पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, यानी कि दूसरे कॉलम में और कहां खड़ा हुआ है, रो देखिए पहली और दूसरी, यानी कि दूसरे कॉलम और दूसरी पंक्ति में खड़ा हुआ है। और इसकी स्थिति को हम कैसे दिखाएंगे, दो कॉमा दो से इस प्रकार से हम इसकी स्थिति को दिखा देंगे। ये छात्र, अब हम कह सकते हैं इस छात्र की स्थिति क्या है, दो कॉमा दो। दो कॉमा दो का मतलब क्या हुआ कि ये दूसरे कॉलम और दूसरी पंक्ति में खड़ा हुआ है। एक और छात्र हम उदाहरण के लिए ले लेते हैं। हमने मान लिया ये कोई छात्र है, एच छात्र है। हमें इस छात्र की स्थिति बतानी है कि क्या स्थिति है, कहां पे ये खड़ा हुआ है प्लेग्राउंड में। तो अब इसकी स्थिति को हम कैसे बताएंगे, यहां से देखेंगे एक दो तीन चार, यानी कि चौथे कॉलम में ये खड़ा हुआ है। कौन से कॉलम में है, फिर से ध्यान दीजिए, एक दो तीन चार, क्योंकि नीचे कॉलम है तो हमने देखा ये चौथे कॉलम में, और रो कौन सी हो गई, एक दो तीन चार, चौथी रो में, चौथे कॉलम की चौथी रो में, यानी कि इसकी स्थिति क्या हुई, चार कॉमा चार। इस प्रकार हम अंकों के माध्यम से किसी छात्र की स्थिति को इस प्लेग्राउंड में आसानी से बता सकते हैं और बिल्कुल एग्जैक्ट पोजीशन, स्थिति हमको पता लग जाएगी। यही निर्देशांक ज्यामिति है। अब हम एक्सरसाइज 3.1 को हल करेंगे और इसका क्वेश्चन नंबर 1 है, एक अन्य व्यक्ति को आप अपने अध्ययन मेज पर रखे टेबल लैंप की स्थिति किस तरह बताएंगे। यानी कि किसी को हमें अपनी अध्ययन मेज पर टेबल लैंप रखी है, उसकी स्थिति को बताना है, तो हम किस तरह बताएंगे, हम इसको देखते हैं। हमारे सामने हमने मान लिया ये एक अध्ययन टेबल है, हमारा मेज है, ये मेज रखा हुआ है और यहां हमने मान लिया ये हमारी टेबल लैंप रखी हुई है।
हमें किसी व्यक्ति को अपनी इस अध्ययन मेज पर रखी हुई इस टेबल लैंप की स्थिति बतानी है। अब हम कैसे मानेंगे? हमने मेज को एक तल माना और जो टेबल लैंप है इसको एक हमने बिंदु मान लिया। ये बड़ी वाली भुजा जो मेज की है इसको एक कोर कह दिया हमने, ये छोटी वाली भुजा एक कोर है। ये बड़ी कोर है और ये छोटी कोर है। हम मेज को पलट कर भी रख सकते हैं, छोटी कोर को इधर और बड़ी कोर को इधर, लेकिन हमने बाईं ओर जो है ये बड़ी कोर है और नीचे की ओर छोटी कोर है। हम टेबल लैंप की स्थिति ज्ञात करने के लिए ये बड़ी वाली कोर से इस टेबल लैंप पर एक हमने लंब गिराया। हमने मान लिया इस लंब की दूरी कितनी है, 25। इसी प्रकार हमने क्या किया, जो नीचे वाली कोर है इस बिंदु से इस पर भी हमने लंब गिराया एक, और हमने मान लिया ये है 30 सेंटीमीटर। यानी कि मेज की बड़ी वाली बाईं कोर से टेबल लैंप की दूरी 25 सेंटीमीटर और नीचे वाली कोर से टेबल लैंप की दूरी 30 सेंटीमीटर है। तो हम इसकी स्थिति को 25 कॉमा 30 इस प्रकार हम टेबल लैंप की स्थिति को बता सकते हैं। और हम इसमें दो अंकों के माध्यम से इस टेबल लैंप की स्थिति हम अपनी मेज पर रखी हुई दिखा पा रहे हैं। और इससे हमें इस क्या स्पष्ट हो रहा है कि बाईं कोर की भुजा से 25 सेंटीमीटर और नीचे वाली भुजा से 30 सेंटीमीटर की दूर पर स्थित है। तो हमारा आंसर क्या हुआ कि अगर हम मेज को एक समतल मान लें और टेबल लैंप को एक बिंदु मान लें तो बाईं कोर से 25 सेंटीमीटर की दूरी और नीचे वाली कोर से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर यह स्थित है। अतः टेबल लैंप की स्थिति 25 कॉमा 30 या अगर टेबल पलट देंगे तो स्थिति क्या हो जाएगी, 30 कॉमा 25 होगी। यह हमारा इसका आंसर था।
अब हम प्रश्न नंबर दो की बात करते हैं। प्रश्न नंबर दो क्या है? सड़क योजना। सड़क योजना में क्या कहा गया है? एक नगर में दो मुख्य सड़कें हैं जो नगर के केंद्र पर मिलती हैं। यानी कि एक नगर है, दो मुख्य सड़कें हैं और नगर के केंद्र यानी कि बीचों बीच में एक दूसरे से मिलती हैं। आगे कहा है, ये दो सड़कें उत्तर दक्षिण की दिशा और पूरब पश्चिम की दिशा में हैं। दोनों सड़कें कैसे हैं? उत्तर और दक्षिण की दिशा में और पूरब पश्चिम की दिशा में हैं। नगर की अन्य सभी सड़कें इन मुख्य सड़कों के समांतर परस्पर 200 मीटर की दूरी पर स्थित है। यानी कि जो अन्य सड़कें हैं वो इन मुख्य सड़कों के समांतर हैं और एक दूसरे से 200 मीटर की दूरी पर स्थित हैं। प्रत्येक दिशा में लगभग पाँच सड़कें, यानी कि उत्तर और दक्षिण में भी पाँच सड़कें हैं और पूरब पश्चिम में भी पाँच सड़कें हैं। एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर का पैमाना लेकर, यानी कि ग्राफ पर हम पैमाना मानेंगे एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर, तो एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर का पैमाना लेकर अपनी नोटबुक में नगर का एक मॉडल बनाइए। यानी कि नोटबुक पे नगर का मॉडल बनाना है और उसमें जो हमें पैमाना मानना है वो क्या मानना है? एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर। सड़कों को एकल रेखाओं से निरूपित कीजिए, यानी कि जो सड़कें हैं उनको हम एकल रेखाओं से निरूपित करेंगे। यानी कि हमें जो पैमाना दे रखा है इस पैमाने को मापकर हमें सड़कों का, नगर का एक मॉडल अपनी नोटबुक पर तैयार करना है। तो हम देखते हैं हम इसको कैसे तैयार कर सकते हैं। जैसे हम दिशाओं की बात करें, इस तरीके से हमें पता होना चाहिए कि ऊपर की ओर ये उत्तर होता है हमेशा और नीचे की ओर ये दक्षिण। इसी प्रकार दाईं ओर पूरब और बाईं ओर पश्चिम, यानी कि ये दिशाएँ हम समझ लें। ऊपर की ओर उत्तर है, नीचे की ओर दक्षिण है और दाईं ओर पूरब और बाईं ओर पश्चिम है। इसी को आधार मानकर हम ये नगर का मॉडल तैयार करेंगे। जैसा कि हमें प्रश्न में दे रखा है कि दो मुख्य सड़कें हैं जो नगर के केंद्र पर मिलती हैं। हमने मान लिया कि दो मुख्य सड़कें हैं ये।
तो इस प्रकार ये दो सड़कें हैं। आगे कहा गया है कि एक पूरब से कैसी कैसी दिशा दे रखी है कि उत्तर दक्षिण, यानी कि एक सड़क ये हो गई उत्तर और दक्षिण, और एक सड़क इन्होंने क्या बताया है, पूरब और पश्चिम, यानी कि ये पूरब से पश्चिम की ओर है, और एक सड़क ये मुख्य सड़क उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम, ये दो सड़कें मुख्य सड़कें हैं और नगर के केंद्र में एक दूसरे को ये केंद्र है, यहाँ ये ये केंद्र है, यहाँ पर ये मिल रही हैं। आगे कहा है कि अगर इनमें सड़कें जो हैं एक दूसरे के समांतर हैं और एक दूसरे से 200 मीटर की दूरी पर हैं और प्रत्येक दिशा में पाँच सड़कें हैं, यानी कि जो उत्तर से दक्षिण की ओर जो मार्ग है, सड़क है, इसके समांतर भी कितनी सड़कें होंगी? पाँच सड़कें इसके समांतर हैं। तो हमने मान लिया कि उत्तर और दक्षिण दिशा में हम पाँच सड़कें बनाएँ। ये होगी हमारी उत्तर दक्षिण में एक, पाँच। तो हम देखें कि इन्होंने जैसा कहा है कि प्रत्येक सारी सड़कें इन सड़कों के समांतर हैं, तो जो सड़क हमारी उत्तर से दक्षिण की ओर जा रही है और प्रत्येक दिशा में पाँच सड़कें हैं, तो वो ये उत्तर से दक्षिण दिशा वाली सड़क के समांतर ही वो सड़कें होंगी। वो सड़कें कौन सी हो गई? एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पाँचों सड़कें हमारी ये उत्तर दक्षिण वाली सड़क के समांतर हैं। और साथ में एक और इन्होंने कहा है कि प्रत्येक सड़क के बीच की दूरी कितनी है? 200 मीटर है। और हमने पैमाना क्या माना? हमने पैमाना माना जो इन्होंने कहा है पैमाना, एक सेंटीमीटर को हमने 200 मीटर के बराबर हमने ये पैमाना माना। एक सेंटीमीटर यानी कि इन सड़कों के इसके इसके बीच की 200, इसके इसके बीच की दूरी 200 मीटर है। सड़कों को नाम दे दें हम, ये सड़क नंबर एक होगी, ये सड़क नंबर दो होगी, क्योंकि ये मुख्य सड़क है, इसको हम तीन इसको कहेंगे और चार इसको कहेंगे और पाँच इसको कहेंगे। इस प्रकार उत्तर दक्षिण दिशा में पाँच सड़कें हो गई। फिर भी अब जो पूरब पश्चिम सड़क है इसके समांतर भी पाँच सड़कें हैं, हम उनको भी देख लें।
पाँच, यानी कि ये भी जो पूरब और पश्चिम दिशा में जो सड़क थी इसके समांतर भी हमने कितनी सड़क बना दी? एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच सड़क इसके समांतर ये हो गई। और इनकी प्रत्येक की दूरी कितनी है? 200 मीटर, जो कि हमने एक सेंटीमीटर से दिखाई हुई है। तो ये हमारी सड़कों का एक मॉडल तैयार हो गया है। आगे इस प्रश्न में कहा गया है एक दूसरे को काटती हुई अनेक क्रॉस स्ट्रीट हैं, जैसा कि हम काट रहे हैं, देख पा रहे हैं कि ये सड़क, ये सड़क, जहां पे भी कोई सड़क काटेगी तो ये सारे ये क्रॉस स्ट्रीट बनना है, यानी कि चौराहे बनना है। ये ये सारे क्या हैं? क्रॉस स्ट्रीट हैं। तो क्रॉस स्ट्रीट हैं, एक विशेष क्रॉस स्ट्रीट दो सड़कों से बनी है। कोई सी भी, अगर हम इस क्रॉस स्ट्रीट की बात करते हैं तो एक तो एक ये वाली सड़क हो गई, दूसरी ये वाली सड़क हो गई, तो दो सड़कों से मिलकर कोई क्रॉस स्ट्रीट बन रही है। और फिर कहा है एक विशेष क्रॉस स्ट्रीट दो सड़कों से बनी है, जिनमें से दूसरी उत्तर दक्षिण दिशा में जाती है। अब उत्तर दक्षिण दिशा क्या हो गई? जैसा भी हमने बताया था कि ये उत्तर, ये दक्षिण और ये क्या था? पूरब और ये पश्चिम। तो उन्होंने कहा एक द्वितीय सड़क उत्तर दक्षिण दिशा में जाती है। उत्तर दक्षिण दिशा कौन सी होगी? उत्तर से दक्षिण की ओर दिशा। और हम इन सड़क को पहले नाम दे दें, जैसे हमने इन सड़कों को नाम दिया था एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे ही यह है एक, दो, तीन, चार और पाँच, इसको हमने नाम दे दिया। अब द्वितीय सड़क उत्तर दक्षिण दिशा में, उत्तर दक्षिण क्या है? ये दूसरी सड़क कौन सी है? ये दूसरी सड़क है जो उत्तर दक्षिण दिशा में जा रही है। पांचवी सड़क पूरब दक्षिण पूरब पश्चिम दिशा में जाती है। तो पूरब पश्चिम दिशा में पांचवी सड़क ये हो गई और यह एक क्रॉसिंग पर मिलती है, यानी कि दूसरी सड़क और पांचवी सड़क एक क्रॉसिंग पे यहां मिल रही है। एक क्रॉसिंग, इस क्रॉस स्ट्रीट को नाम दिया गया दो कॉमा पांच, यानी इसको हमने कह दिया दो कॉमा पांच, इसको दो कॉमा पांच नाम दिया गया। इसी परंपरा से हमें ज्ञात करना है कितनी क्रॉस स्ट्रीटों को चार कॉमा तीन माना जा सकता है। कितनी क्रॉस स्ट्रीट को चार कॉमा तीन माना जा सकता है। चार क्या है यहां पे? चार वो है जो उत्तर दक्षिण दिशा में, पहले उत्तर दक्षिण दिशा की बात कर रहे हैं, तो चौथी सड़क उत्तर दक्षिण दिशा में यह है।
चार कॉमा तीन तीन का मतलब पूरब पश्चिम वाली सड़क तो पूरब पश्चिम की तीसरी सड़क ये है। चौथी सड़क और तीसरी सड़क यहाँ मिल रही है, ये एक क्रॉस स्ट्रीट यहाँ बनना है चार कॉमा तीन। पूछा है कितनी क्रॉस स्ट्रीटों को चार कॉमा तीन माना जा सकता है? तो हमें क्या इसके अलावा कोई दूसरी क्रॉस स्ट्रीट चार कॉमा तीन से नहीं बन रही है। चार कॉमा तीन पे सिर्फ और सिर्फ एक ही, यानी कि चौथी सड़क उत्तर दक्षिण और तीसरी सड़क पूरब पश्चिम में सिर्फ एक जगह काट रही है। ये क्रॉस स्ट्रीट क्या है? चार कॉमा तीन। तो हम कह सकते हैं केवल एक क्रॉस स्ट्रीट को चार कॉमा तीन माना जा सकता है। इसी प्रकार कहा है उन्होंने कितनी क्रॉस स्ट्रीटों को तीन कॉमा चार माना जा सकता है। तीन का तीन कॉमा चार यानी कि तीन का मतलब है उत्तर दक्षिण वाली सड़क, तीसरी सड़क, और कॉमा चार मतलब पूरब पश्चिम वाली सड़क। तो चौथी सड़क, ये तीसरी सड़क हो गई तीन कॉमा चार, और चौथी सड़क पूरब पश्चिम ये हुई हमारी तीसरी सड़क और चौथी सड़क ये यहाँ पे हमें काट रही है। तो एक ये क्रॉस स्ट्रीट क्या बना हमारा तीन कॉमा चार। ये सड़क तीसरी और चौथी सड़क एक दूसरे को इसके अलावा कहीं और नहीं काटती हैं, इसलिए तीन कॉमा चार केवल और केवल एक ही क्रॉस स्ट्रीट होगा। तो हम क्या कह सकते हैं, केवल एक क्रॉस स्ट्रीट को तीन कॉमा चार माना जा सकता है। प्रश्न संख्या दो को हल करने के बाद अब हम समझ गए होंगे कि किसी बिंदु को या किसी स्थान को हमें किस प्रकार निर्धारित करना है। इस आधार पर छात्रों, आप अपने घर का एक मानचित्र तैयार करिए, स्थिति बताइए अपने घर की, मोहल्ले की किसी सड़क को मुख्य सड़क मानकर और बाकी जो सड़क हैं उनको सड़कें मानकर मार्ग एक दो तीन नाम जो भी देकर प्रयास कीजिए कि आप अपने घर की स्थिति को बताइए। एक और काम आप करिए, चेस का जो बोर्ड होता है, चेस बोर्ड, उस चेस में किसी एक खाने में, खाने बने होते हैं उसमें, किसी एक खाने में किंग रख दीजिए और कहीं दूसरे खाने में एक क्यून रख दीजिए।
और दाईं बाईं ओर की रेखा और नीचे की रेखा को आधार मानकर, यानी कि बाईं ओर और नीचे की रेखा के आधार पर उस राजा की स्थिति बताइए और उस क्यून की स्थिति बताइए कि चेस बोर्ड में कहाँ है। ये काम सभी विद्यार्थी अपने आप करेंगे और मुझे उम्मीद है कि हम लोग इसको अच्छे से कर पाएंगे। और इस प्रकार हम ये समझ गए कि आगे से हमें अगर किसी जगह की स्थिति दिखानी है, कोई स्थान दिखाना है, कहाँ स्थित है, तो हम इन सारी चीज़ों को निर्देशांक ज्यामिति के द्वारा अब दिखा सकते हैं और इससे आगे का हम इससे अगली प्रश्नावली में समझेंगे।